Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए फटाफट बन जाने वाली रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि बहुत ही चटपटी है। क्या आप यकीन कर पा रहे हैं यह रेसिपी मैंने परवल से बनाया है? तो चलिए आइए फटाफट बनाते हैं यह परवल की चटपटी रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने परवल को अच्छे से छीलकर ऊपर और नीचे के हिस्से को काट कर नमक के साथ दो सीटी आने तक बॉईल कर लूँगी। यह बिल्कुल ही न्यू रेसिपी है, तो आप एक बार ज़रूर ही ट्राई करें। बहुत ही कम तेल मसालों में बहुत ही चटपटी बनकर तैयार होती है, जो आपके किसी भी खाना में चार चाँद लगा देगी। तो देखिए हमारा परवल बॉईल हो चुका है। अब मैं इसे पानी से निकाल लूँगी और इसे ठंडे होने के लिए रख दूँगी, जब तक इसके मसाले की तैयारी कर लेती हूँ। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज, पाँच छः कली लहसुन की, एक टमाटर ली हूँ और साथ ही एक बड़े चम्मच Mustard oil में जीरा, तेज़पत्ता और लाल मिर्च का छौंक लगा दी हूँ और उसमें दो मीडियम साइज़ के onion जो हमने कट करके रखे थे वो डाल दी हूँ। इसे हमें गोल्डन होने तक फ्राई करना है। जब तक हमारा onion फ्राई हो रहा है तब तक हमारा परवल भी ठंडा हो चुका है। तो उससे आप जितना भी उसमें एक्सेस वाटर है उसको अच्छे से निचोड़ लें। बिल्कुल वीडियो की हेल्प से देखें मैं कैसे निचोड़ रही हूँ। उसी तरह आप निचोड़ कर इसके एक्स्ट्रा पानी को निकाल लें। देखिए हमारा परवल से अच्छे तरीके से पानी निकल चुका है। और यह रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और भी अच्छी अच्छी बिल्कुल नई नई recipes के लिए। यहाँ पे मसाले में मैं लहसुन अदरक का पेस्ट, हल्दी, जीरा पाउडर, गरम मसाला और कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करी हूँ। मसाले को एक मिनट तक भूनें और उसके साथ ही हमने जो एक टमाटर लिया है मीडियम साइज़ का उसे भी ऐड कर दें। और टमाटर की डालते ही हमें नमक डाल देना है और थोड़े से पानी डालकर टमाटर सॉफ्ट होने तक हमें इसे पकाना है। जब तक हमारा टमाटर सॉफ्ट हो रहा है जब तक मैं इधर परवल को मैश कर लूँगी। आप अगर यह रेसिपी ट्राई करते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर कि यह रेसिपी आपको कैसी लगी। तो परवल को आप अच्छे से मैश कर लें, बहुत ही आसानी से मैश हो जाएगी क्योंकि हमने इसे बॉईल करा है। और यह बहुत ही चटपटी बनती है, आप एक बार तो ज़रूर ही बनाएं। और आपने तो बहुत बार परवल की रेसिपी ट्राई की होगी, एक बार इस रेसिपी को भी ज़रूर ट्राई करें। यकीन मानिए कोई भी खाएंगे इस रेसिपी के फ़ैन हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने परवल को बिल्कुल अच्छे से मैश कर लिया है। इस रेसिपी को आप किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, रोटी, परांठे, चावल, किसी के साथ भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो इधर हमारा मसाला भी देखिए बिल्कुल ही भूनकर तैयार हो चुका है। तो अब आप इसमें मैश किया हुआ बॉयल परवल ऐड कर दें और उसे भी हमें दो मिनट तक भुनना है, जब तक मसाले का फ्लेवर हमारे परवल में अच्छे से ना आ जाए। और देखिए कितनी झटपट बनकर हमारी यह रेसिपी तैयार हो गई। जब भी आपको कुछ चटपटी खाने का मन करे तो आपके लिए यह बिल्कुल ही परफेक्ट रेसिपी है। देखिए कितने अच्छे से परवल मसालों में घुल मिल गया है। और इसके बाद मैं एक इसमें ट्विस्ट ऐड करती हूँ, वो है लेमन जूस। आप यहाँ परवल थोड़ा ठंडा हो चुका है तो अब मैं इसमें लेमन जूस ऐड करूँगी। यहाँ पे ध्यान रखें कि आप लेमन जूस बिल्कुल ठंडा होने के बाद या फिर आप सर्व करने के टाइम लेमन जूस ऐड कर फिर सर्व करें। बहुत ही टेस्टी और झटपट बन जाने वाले रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। देखिए कितनी झटपट हमारी परवल की चटपटी रेसिपी बनकर तैयार हो गई। देखकर ही खाने का मन हो रहा है ना, तो झटपट बनाइए और फटाफट एंजॉय कीजिए। Thank you.